आज इस वीडियो में देखने वाले कमें वाहिस अकाउंट जो लास्ट टू वीडियो में शेयर किया था आपके साथ उसमें हमने कुछ चीज़ों को किया था आपके साथ लेकिन उस ट्राइं पॉसिबल नहीं था कि उसको जादा एक्स्प्लेंड कर भाएं क्यूंकि जब हम सब्सक्राइब करते हैं तो मैं किसी चीज़ के लिए वेट करना होता है तो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं फर्स्ट हम कुनेक्टिड अकाउंट के उपर बात करेंगे सेकेंड आप सेंड मनी कैसे पाकिस्तान कर सकते हैं और थर्ड सॉर्स ओफ इंकम का जो एक इश और जो वीडियो है उसो जो लास्ट वीडियो है सकी आब्फंस के ओपर आएंगे तो स्क्रीन में आने के बाद ही यहां पे आप हैं यहां पर आपल पर जो है वो connected account कहां से होगा तो लास्ट वीडियो में हमने यहां पे देखे तो यह वीडियो है यह वनी वीडियो है वाइस परसनल अकाउंट सेटप वेरिफिकेशन हाउ ट्रांसफर मनी टू पाकिस्तान और उसके साथ आप यहां पे अगर इसके वीडियो को क्लिक करेंगे तो आपको यहां पे 238 के उपर मिलेगा कि आप कैसे connected accounts को link कर सकते हैं अपने voice के account के साथ आपका जो business create है आपने जो business का account create किया है उस business account में जो आपको USD की details मिली है आप उसको connect करेंगे अपने voice personal के साथ और आपको उस time में इसको जब आप देखें कि complete video देखें कि आपको अच् आपके connect किया जब आप connect करते हैं तो वाइस आपके bank account में दो deposit send करता है मैं आपको शो करवा दूमों deposit deposit है यह उन्होंने छोटी से transaction की थी wise 0.31 और wise 0.10 USD तो इन जो transactions है इन transactions को verify करने के लिए आपको यहां पे वापिस जाओं personal account में तो यहां पे settings में जाएं तो आपको connected account में यहां पे बटन मिलेगा तो verify account के बटन के उपर click करना है आपने just simple और जो दो deposit wise ने आपको business account में दिये हैं आपके उसके उपर क्या करना है वो जो deposit है उसको आप इंटर करना है और submit कर देना है उसके बाद आपका account जो है वह approved हो जाएगे देखें मेरा connected account जो है वो connect है मेरे wise person के साथ यह मेरा business wise account है जो connect है मेरे personal wise के साथ इस वीडियो को आगे जब चलेंगे तो आप देखेंगे वहां पे कि आप समझ जाएंगे के हमने account को connect किस परपस के लिए किया है और यह क्यूं हमारी payout में help कर सकते हैं आपके पाकिस्तान के bank deposit में क्यूं आपकी help कर रहे हैं तो इस चीज को समझेगा पहले connected account को हमने समझ लिया कि connected account क्यूं जरूरी है और हमने अपना बाइस का business account इसके साथ integrate कर दिया अब second option हमारे पास है कि हमने send money करनी है पाकिस्तान में तो पाकिस्तान में जब आप send money के बटन के उपर क्लिक करेंगे कुछ questions के बाद वह आपसे income of source मांगेगा जिसको मैं एक्स्रेम किया आप income source of income क्या देंगे उसको आगे हम देखने वाले हैं तो यहां पर हम क्या करने हैं send money के बटन के उपर क्लिक करते हैं simple as trade transactions की तरफ जाते हैं कि आप अपना money जो है उसे पाकिस्तान के bank account में कैसे transfer करेंगे तो यहां पे international लिखा हूँ है मैं यहां पे $5 को इंटर कर देता तो नीचे description से आपको link मिलने हो ला है उस link के उपर click करें आप अपना account setup करें वीडियो आपको YouTube चैनल पे हमारे चैनल के उपर मिल जाएगी उपर link में आपको आई की बटन में link मिल जाएगा तो आप उसको पर click करके video भी देख सके description में भी आपको video मिलेगी तो new contact create करने तो someone else या myself आप कर सके अपने बैंक अकाउंट में transfer करने हैं तो आप यहां पर आपका नहीं मांगे आपना आइबन नंबर पाकिस्तान का कोई फरक नी पड़ता है इस पर स्टेंडर चार्ट बैंक अलपर आपका बैंक है मेजान बैंक है तो आपने आपके आइबन के बटन के पर क्लिक करें वाट इस जोर अकाउंट फोर तो आपका अकाउंट क्यों है सेंडिंग मनी टू फ्रेंड फैंड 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 इस चीज़ को समझ लेते हैं थोड़ा सा टाइंड लोगा लेगन आपको समझना बहुत जरूरी है कि आपकी जो पेमाइंट है आपके पाकिस्णा के बएकंप कोई मेज़ी डिपॉसित हो सके तो आप अगर सेविंग अगूई के अंदर और आपके लिए हैं सेविंग्स को यूज कर सेखी क्योंकि आपके पास बैंक स्टेटमेंट आज है और आपका वो सोर्स आफ इंकम होगा अपनी सेविंग्स यूज किया है और थर्ड यहां पे आपके साथ जो मैं करने वला हूँ वह है कि आप ने जो है वह यहां पे रहें असेलरी और पैंशन यह इंपॉर्टेट है आप देखें अगर मैं receiving a salary और pension के उपर क्लिक करता हूँ तो continue के बटन के उपर क्लिक करूँगा तो मुझसे वो पूछेगा मैं लिखता हूँ US मैं यहां पर कर देता हूँ पाकिस्तान में पाकिस्तान में पैसे मंगवा तो continue के बटन पर क्लिक कर दे वाइस है तो आपका प्लैन क्या है मैं आप इसको स्लेक्ट करता हूँ और उसके बाद यह मुझसे पूछ रहे कि अज़ते सेलरी आपका सोर्स ऑंकम क्या है व technical छी आपका सेलो आपके यहां पर क्या आ पकर कर दो नहीं को सब्मीट कर सकते हैं फक्रेंस के scores क्यों पर अपको एकस्ट्रीम की अपर दिखाने वहाँ कि आ आप यहां पे अब यहां पर देखें, पेशल्ट है ये, और पेशल्ट आप सम्मिट कर सकते हैं, यहां पर मेरा नाम आप कम्पनी के AS A Director है और आप अपनी कम्पनी ही में से अपनी पेशल्ट बना सकते हैं, आपकी company का नाम है Myka Guru Formations, INC Limited, LLC, कुछ भी आपकी company का नाम है, यहां पे आपकी official stamp आएगी और आपका sign आएगा, और उसके बाद employer signature में भी आपका sign आएगा, आप अपनी ही company के employer हैं और आप अपनी ही company में से as a salary ले सकते हैं, आप अपने accountant से मशवरा ले सकते हैं, अपने accountant की help कर सकने हैं, और अगर आप already हमारी services में रॉल हैं, तो हम already आपको guide कर रहे होते हैं, आप पाकिस्तान से बनवा ले, अब अगर आप US से बनवाएंगे, तो आपको वहां पे बनवाने पे फिर पाकिस्तान मंगवाने में काफी इच्छा हासा खर्चा पढ़ जाएगा, तो ब आपने ली है, और वह acceptable है, यह एक्जांपल के तोर पर यह है, यह आपके सामने आप से देख हैं, और यहां पे second, अब मैं वापिस आउंगा, वीडियो के उपर और यहां पर आप देखे, annual income आपकी क्या बन्जा है, और आप उसके साब से calculate कर ले, आप देखे, salary करता हूं, और मैं annual यह कर देता हूं, यहां पर देखे, पेस्लिप मांग रहे हैं आपसे, जो मैंने आपको show करवा दिया, second, आप से tax returns मांग रहे हैं, अगर आपने US में, अगर आपके single member agency है, तो आपने definitely अपना tax return किया होगा, तो tax return के आपको document वीज़ कर सकते, आप अपने CPA से, जो ह proof of employment भी आप इनको दे सकते हैं, तो यह basic चीज़े हैं, यह तीचे चार चीज़ें आप अपनी ही company से ले सकते हैं, जो आपके business bank account create के हैं, तो यह source of income को समझने के लिए, मैंने explain किया, सब कुछ उमीद है कि आपको उच्छे से समझ आ गया होगा, अब हम चलते हैं, अब मैं मैं यहां पर वापिस जाओंगा, बैट के बटन को पर क्लिक करता हूं, और मैं यहां पर फिर इतनी payment है, और फिर salary, main source of income, आप salary कैसे इसमेंट और something else भी कर सकते हैं, तो हम यहां पर जो है, वो something else कर देते हैं, और हम Amazon earning भी कर सकते हैं, यहां पर कोई भी source है, Shopify से ने कर रहे हैं, यहां पर अपनी sales services भी हैं, तो आप आप से भी अपना income source जो है, वो बता सकते हैं, something else कर सकते हैं, salary मेरे खाल से एक best option है आपके पास, और आप उससे जो है, दिखा सकते हैं, फि हम यहां पर continue के button को बत्की कर सकते हैं, यहां पर paste the tax returns और employment contract और proof of employment, तो आप यहां पर जो है, आप इन चीजों को add कर सकते हैं, employer name और amount you earn, your full name, employment का एक contract, तो the data आप internet के पर search करें, आपको वो भी मिल जाएगा, अच्छा, अब हम चलते हैं, next process की तरफ के हम कैसे अब अपनी पाकिस्तान में payment sent करेंगे, अब यह चीज़ अगर आपको समझ आ गी है, तो आपकी payment जो है, वो पाकिस्तान में sent हो जाएगी, अगर इसकी समझ नहीं आए, तो थोड़ा से send करना आपको दुबारा मुझकी लोगा आपकी deposit करें, वो cancel भी हो सकता है, तो यहां पे मैं इसको continue के बटन को पर क्लिक करतो, gift letter, scholarship document, lease agreement, three months of bank statement or something else, तो something else में आप देखें, your full name, amount you received, name of the person or company who paid you, तो date the document was issued, तो मैं का करने वोलो हूँ, मैं यहां पर लिखने वोलो हूँ, source of income मुझे का से आया, अच्छा, upload proof of your main source of income, तो मेरे पास बड़ा ही simple एक PDF file है, जिसमें यह सारी च अगर आपका भी जो sender है, जहां से आपको payment आईए, चाहे वो company हो, चाहे वो user हो, जो दूसरा है, जो person हो, तो आप उससे invoice मंगवाएंगे, proof मंगवाएंगे, तो उन letter आपको इस तरह से prepare करके दे सकता है, कि आपकी payment जो है, वो sent हुई है, तो उनकी stamp को sign हो, तो यह letter आपको send कर दे, यह आपको paste tip send कर दे, तो इस तरह करके आप upload करेंगे, proof of income में upload करने वाजा हूँ, receive को और मैं downloads में जाता हूँ, और मैं proof को upload कर दे तो यहां पे और मैं submit के button के उपर click करता हूँ, अब मुझे place of birth वो पूछ रहा है, तो place of birth मैं पाकिस्तान कर देता हूँ, और उसक इसे बाद review details of your transfer, तो यहां पर देखे 5 GBP, यह amount बन रही है, आप चाहिए तो एड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, यहां पर GBP है तो आप USD कर सकते हैं, USD करने के बाद आप इससे continue कर सकते हैं, तो मैंने इसलिए किया कि आपके mind में कुछ confusion न रह जाए कि यह क्यों इस तरह ह months, confirm pay for this transfer right away, तो यह एक important है, इसके बाद यह मेरी details आप देख रहे हैं, अब देखें, by Monday, now sending करेंगे, should arrive by Monday, और never, तो इसके बाद अगर कुछ confusion हुई payment नहीं जाते तो तब भी discuss करेंगे, आप से घर जाती है, तो bank statement आप से share करेंगे, तब भी, तो confirm and continue के बटन के उपर क्लि करने के बाद, अब imported, how would you like to pay, तो आप debit card से pay करते हैं, आप credit card से pay कर सकते हैं, wire transfer and international wire और wire, your wise account यहां पर क्यूंकि यह चीज़े नहीं है, तो आपको नहीं transaction होने देगा, तो अभी wire transfer भी निकर सकते, international wire भी निकर सकते, your wise account भी निकर सकते, यह दो तो open हो जाएंगे, जब start में कहा था कि connected account हम क्यों link करते हैं, और last video में उसका link description में है, आप उसे देखें कि आपने कैसे अपना account add करना है, settings में यहां से settings में से जाके, तो यहां पर देखें connected US bank account, इस यह इसको पर click करता हूं, continue to payment के बटन को पर click करता हूं, pay from your connected bank account, तो यह जो है, यह मेरी company का account है, अगर आपकी कपनी का account को यह हो रहा है, तो आप उसे भी add कर सकते हैं, अपने connected account में, तो यह जो है, यह wise का account है, तो मैं खाता हूं, pay five USP from this account, तो अब आप समझ गयो होंगे, को मैंने connected account को क्यों use किया, और connected account को use करने के बाद, मैंने उस connected account को क्यों use किया, मैं मेरे Pakistan bank transaction करने में तो जोर ट्रांसफ़र विल टेक लॉंगर देन एक्सक्टिव यूंटेनु विद इस न्यूटे डेट और पे विद कार्ड वायर तो स्पीड अप्ट यहां पर क्लिक करता हूं यहां पर मुझे कोड आए का और मैं कोड यहां पर यहां पर इंटर कर देता हूं तो मैंने कोड इंटर कर दिया डन के बटन के उपर क्लिक करूंगा अब यहां पर हमारे पास जो है पेमंट यह वो ट्रांसफर हो जाएगी वी आप और यूर मनी ऑन दा मूव बाए इप्रेल 19 वीडियो आपके डालूंगा कि मेरी पेमंट सिस्सफूली अपांट में ट्रांसफर हो चुकी है या नहीं तो इसके बाद अब हम अपना यांसे लोज कर देते हैं सेंडिंग के बटन के उपर है आपके पास सेकंड मैथट है फस्ट आप वाय ट्रांसफर टैडिक काड़ डेबिक काड़ से आप पेमेंट कर सकते हैं अगर आपका जो यहां पे आपको जो यहां पे हमारी कमपनी के अंदर यहां पे अगर कार्ड में देखें तो आपको अड़ी कार्ड से भी ट्रांसफर कर सकते हैं तो इस कार्ड से ट्रांसफर करने के लिए अगर आप चाहते हैं कार्ड से ट्रांसफर करके देखें तो आप मुझे कमेंट करेंे किस्क बाक्स में नीचे बताएं कि मैं काड से भी ट्रांजशन करने सब्सक्राइब और मेरी Mोडिपेशन थे स्मैश लाइक बटन और अपने दोस्तों के साथ फर्संब के साथ जिसको इसकी जुरुरत आपको मालूं हो तो एक शक्स के साथ आप भी इस वीदियो को शे एसका भी काने वाली है, न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन अपर पॉल से काफना बहुत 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 काजी के वाइस रख, लापीस.